मैं पवन जायसवाल, मैं आपको एक Uttar Pradesh के मिर्ज़ापुर ज़िले के एक छोटे से गांव छातो ग्राम सभा, यहाँ का कुछ हकीकत बताना चाहता हूँ। यहाँ का हालात ऐसा है, यहाँ पे गरीब वर्ग के लोग रहते हैं जो लकड़ी काट करके दोना पत्तल बना करके खदानों में, पत्थर खदानों में काम करके अपने और अपने बच्चों का जीवन यापन करते हैं। इस लॉकडाउन में ये लोग इतना परेशान हैं कि इनका दुख दर्द बयां करना मुश्किल है। लोग हमें विरोधी बोलते हैं, सरकार विरोधी बोलते हैं, लेकिन ये नहीं जानते कि ये सरकार के नीतियों के विपरीत कार्य कर रहे अधिकारी, इनके ईर्ष्या का शिकार हुए हैं लोग। और मैं दिखाऊंगा आपका इनको हालात। इनको जो मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत जो धन आया है और उस धन का ये उपयोग भी नहीं कर पा रहे हैं। ये सैकड़ों साल से रहते आ रहे हैं। हमारे पीछे आवास देख रहे हैं, जो आवास बना हुआ है यहाँ पे, आवास बनाने के नाम पे और इनसे पैसा मांगा जाता है वन विभाग कर्मियों के द्वारा। कहा जाता है कि यहाँ पे किसी ने दावा किया है, कोई एडवोकेट है, वकील हैं जो 5000 एकड़ पे दावा करते हैं, लेकिन कोर्ट कचहरी के चक्कर में इनको क्यों घसीटा जा रहा है, हमें ये नहीं समझ में आ रहा है। दूसरी तरफ वन कर्मी, जब कोर्ट कचहरी मामला है तो वन कर्मी आके इस काम को क्यों रोकते हैं, ये भी समझ से परे है। ये हमारे पीछे जो देख रहे हैं, ये करीब ये गांव जो है छातो गांव, ये करीब 1000 लोगों की आबादी है। यहाँ पे 200-300 मकान है, यहाँ पे घर है, झुग्गी झोपड़ी मकान नहीं कहेंगे उसको। और जो मकान बनाया जा रहा था उनसे बताते हैं लोग कि 5,000 10,000 रुपया ये सब वन कर्मी ले जाते हैं और उसके बाद उनको अथॉरिटी देते हैं कि भाई मकान बना लो। उसके बाद आप ये, अगर जो नहीं दे पाता उसको बोलते हैं रोक दो, ये वन विभाग की भूमि है। और यहाँ का हालात ऐसा है, मैं अंदर गांव का स्थिति दिखाऊंगा तो आप देख करके दंग रह जाएंगे। पूरे लोग झुग्गी झोपड़ी में इस बरसात में कुकुड़ते हैं। और ये हालात, ये जान लीजिए कि इस क्षेत्र का तो नहीं कहूँगा, इस गांव का बहुत बुरा हालात है। और जहाँ पे मैं आया हूँ इस समय, और ये देखिए हमारे पीछे एक परिवार खड़ा है। क्या नाम है आपका?
अजय नाम।
क्या नाम है?
अजय।
अजय। यहाँ पे कितना साल से रहते हैं आप?
10 साल से।
अच्छा, और आपका क्या नाम है?
भानु।
भानु। आप कितने साल से रहते हैं?
अरे यहाँ 100 साल हो गए, आज अज्जा बाप दादा सब मर गए यही जगह पर।
आप करते क्या हैं?
बस ये लकड़ी पत्ता ये कुल यहाँ लेला, मजदूरी कहीं मिली तो कर लेला, तब चुपचाप बैठल जा। और नरेगा काम लगल बा तो ए वक्त का तो प्रधान जी के नामा नहीं है।
हाँ, अच्छा। और ये जो घर जो है, घर का है नहीं बनवा रहे हैं, क्या बात है?
वो जंगल वाला के रोक दिल हाँ कि जंगल विभाग के जमीन है, जमीन नहीं, घर नहीं बन रहे।
जंगल के कौन रोके हैं आपको?
आप तो नाम तो ना बता सके रेंजर के का नाम है।
जंगल दरोगा।
हाँ, अच्छा, क्या बोलते हैं?
हाँ, बाढ़न चुआ का। कहते हैं कि जंगल विभाग का ही घर नहीं बनेगा।
और ये जो आवास बन रहा है ये काहे रोका गया है?
ये जंगल विभाग का ना।
अच्छा,
हाँ, जंगल विभाग का कि जंगल विभाग है, आवास नहीं बनेगा।
कितने साल से रहते हैं आप लोग?
यहाँ 100 साल हो गए।
100 साल हो गया। ठीक है, ये घर आपका?
ये हमारा है।
ये आपका है? अच्छा, इसमें रहते हैं आप? ये देखिए, ये घर है।
जंगल विभाग का ना बताइए।
ये घर है, ये देखिए ये हालात यहाँ पे करीब 90% लोगों का आबादी, ये 90% लोगों का इसी तरीके से हालात है। ये इसी तरह झुग्गी झोपड़ी बना के रहते हैं। और ये मत सोचिए कि कहीं विदेश से आए हैं, ये हमारे देश के नागरिक हैं और यहीं पे रहते हैं। और सरकार तो दावा करती है और रोज़ कागज़ों में आवास भी बन रहे हैं, किंतु रियलिटी अगर चेक करना हो ना तो किसी गांव में आइए और गांव में आकर के देखिए वहाँ का हालात क्या है।
आ का करल जाई है, देखा मड़ई उड़ई चुअत बा, बहत बा। हम लोग ये लकड़ी गोइठा बेच के जियत खात बाइया। एक जुआर खाल जाई तो एक जुआर उपास करल जाई। आदमी मर गल बा, आ समझ विधवा उधवा नहीं मिलत बा। आ इहे हमहन परेशान बाई, घर दुआर ये चुअत बहत बा, खटिया मचिया नहीं बा। देखा वह घरे में वह मरचा के भुजिया बनौले है या फेंकल रहल ओरा सड़क पर, तो वह बनौले बाई, वह तावा पर बा। मड़ई चुअत बा, हमने कहीं रहे के ठिकान नहीं बा।
आवास के लिए नहीं भरी थी, आवास के लिए।
अरे आवास का जंगल वाले कहत हूँ कि हमार हो, हमार हो, आवास नहीं बने देत हुआ। कहत हूँ ऐसे बंद कर दे, वैसे बंद कर दे, उजारत हुआ, भगावत हुआ। आज हम लोग कम से कम 50 साल से ही हम लोग का बाऊ माई आदमी प्राणी सब यही जगह पर मर गई, सब लोग मर हेरा गई। नहीं हमने बहुत जमाने से, आज 50 साल से हम लोग हई।
अब हमके यह समस्या है साहब कि काम धंधा रह सब लॉकडाउन हो गल, लकड़ी पत्ता बेचे वाला है, बेच के खाई ला साहब। अब यह समझ ला खैले बिना मरत है, घर द्वार हमरे नहीं है सरकार, मड़ई में रहीला। वो कहते हैं कि साहब तुम लोग का घर नहीं बनेगा।
कौन कहता है?
रेंजर, फाइव स्टार, दरोगा, यह कुल यहाँ साहब, और कौन नाम तो नहीं जानत बाबू।
कितने साल से रह रहे हैं यहाँ पे?
अरे यहाँ कम से कम 100-150 बरस से बाप दादा सब मर गई ना बाबू।
और ये UP का हम तो कहेंगे कि इससे बुरा कोई गांव नहीं होगा, और होगा भी तो पता नहीं चल पाता, क्योंकि मैंने तो जान रहे हैं कि हमें गरीबों का हक का खबर दिखाना है, हमें समाज सेवा के प्रति हमें काम करना है। हम ऐसे लोगों को मैं बता रहा हूँ जो ये बहुत हमारे देश के इतिहास में इस एक कोल मुसहर ढरकार इस जाति का बहुत बड़ा योगदान है, जो आज तक जंगलों में रहते आए हैं, अपने अपने परिवार का जीवन यापन किए हैं। इनको ये नहीं मालूम कि क ख ग क्या होता है, उनको ये नहीं मालूम कि ABCD क्या होता है। ये अशिक्षित है और शायद इसी का फ़ायदा उठा करके कुछ लोग इनके मजदूरी का हक, मजदूरी से जो कमाया हुआ पैसा है उसको भी निगल जाते हैं। उसके बाद भी देखिए कितना आवास इनका मुख्यमंत्री आवास आया था, उसको भी रोक दिया गया है। मैं कहूँगा, ये नहीं कहूँगा कि प्रधान गलत है या कोई और गलत है, लेकिन यह है कि जब ये मकान बन रहा है तो इसको रोका क्यों गया? पैसा तो इनके खाते में आता है, फिर ये रोका क्यों गया? ठीक, इतना ही कहना चाहूँगा। धन्यवाद।